हलो गाईस विल्कम बेक टू माई नीव ब्लॉग वीडियो और अभी मैं जो है फिर आपको लेके चल रहा हूं जो आपको मैं पिछले बार एक बार बोला था कि मैं आपको बहुत जल्द सायर माई का मंदिर का वीडियो दिखाऊंगा जो कि मेरे गाउं में नया मंदिर बना ह है और आज वहें पर मैं लेके चल रहा हूं आप देख सकते हैं खेतों के बीचों बीच चल रहा हूं क्योंकि जो मंदिर बनाया गया है वह एकदम खेतों के बीचों बीच क्या बताएं मतलब गास बहुत दूर ही बना दिया गया है और चलिए आज वहां पर लेके चलते है क्योंकि मैं आपको गाओं का भी नया नया अपडियत देता हूं तो मैं सोचा कि आज मैं वहां भी आपको लेके चलूँ और देखे धान की कटाई शुरू हो गई है हमारे तरफ और चलिए लेके चलते हैं और वीडियो में बने रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आया तो गाओं के बीचों बीच मंदिर बनाया गया है और गाओं जैसा देख रहे हैं बस हमसायर माई करीब आ चुके हैं देखिए यहां पर धान की कटाई शुरू हो गई है और यहां पर देखिए यहां से काफी करीब मैं आ चुका हूँ बस देखिए यही सायर माताग मंदिर है चलिए यहां से चलने का रस्ता धूरते हैं क्योंकि काफी दान है और दान तो है पतला रस्ता है पर उससे ज़्यादा घास जमा हुगा है तो चलिए कोशिस करते हैं और देखिए गाईश अब ये रस्ता मिला है विस रस्ते से हम चलेंगे वहाँ पे वहाँ पे देखिएंगे तो सब गाउं की औरते हमारे धान काते रही है और ये सब धान भी कातने लायक हो गया है और चलिए देखते हैं बहुत का पास आ चुके हैं और गाईश देखिए जो है बस मंदिर के एकड़म करीब आ गए है और देखिए यही सायर माता का मंदिर है अभी देखिए कितना दूर हम पूरा वीडियो नहीं ले पाया क्योंकि पूरा वीडियो लेते तो काफी लंबा हो जाता इसलिए जो है रोक रुक के फिर भी काफी घूम के आना पड़ा है हमको और नीचे देख सकते हैं कैसा रास्ता है बड़ा नीचे का जमीन तो दिखाई नहीं दे रहा है और फिर भी जो है चलिए आ चुके हैं यहां तक एकडम पास में और देखिए यह मंदिर पहुच गया है हम लोग और आपको बताना देखाइस कि यह मंदिर जो है अनिल कुमार के माध्यम से बनवाया गया है जो कि वह आर्मी में है इस वक्त और हमारे देश की सिवा में लगे हैं और यह सायर माता मंदिर है देख सकते हैं जैसा चारों बगल देखेंगे तो सब खेत ही खेत हैं मतलब आने जाने कि कहीं भी रास्ता नहीं है कहीं भी जी गाओं के एक दम बीचों बीच और खेतों बीचों बीच सामने उपर बोड़ देख सकते हैं और प्री सामने मूर्टी और गारष देखेंगे यह सायर माता के मूर्ती है जो की बहुत ही अती सुन्दर यानि एक दरह से विसाल तो नहीं कर पर भब मुलती जरूर लग रहा है ऐसे लग रहा है साच्छात माता भी राजमान है और यह गाओं की देवी है सायर माता गैस जैसा कि आप लोग सायर माता का मंदिर दिखाया और कितना चोटा मुरती जरूर है पर साच्छात ऐसा लग रहा है कि जैसे माता भी राजमान है और गाउं के बीचों बीच यह मंदिर बनवाया गया है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा और नए है तो प्लीस यार हमारे चैनल को सपोर्ट करिए फिर बाकी मिलेंगे फिर नए वीडियो में और आपको मैं बताया था कि जो है मैं यहां का वीडियो जल्द लाओंगा एक पिछले वीडियो में जो माय विलेज ब्लाग बनाया था उसमें मैं आपको बोला था तो मैं बोला कि यहां का वीडियो आपको जरूर दिखाना चाहिए और मैं गाओं से जूड़ी हर अपडियत आपको देता रहता हूँ तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वेडियो में नेक्स्ट जगह धन्यवाद